Neil Ke evict होने पर फूट फूट कर रोए अभिषेक। लाइव प्रोमो में देखा गया कि नील और रिंकू जी को इविक्ट कर दिया गया। बिग बॉस के घर में लगातार अनफेयर इविक्शन होते नजर आ रहे हैं। पिछले हफ्ते ईशा ने ऐश्वर्या को अनफेयर इविक्शन कर दिया था, तो वहीं विक्की ने नील को पूरे सीजन के लिए नॉमिनेट कर दिया था, जिसके बाद बॉटम टू में नील और रिंकू जी ने दोनों के ही वोट कम थे। वैसे तो रिंकू जी का इविक्शन होना चाहिए था because सबसे कम वोट रिंकू जी के थे, बट बिग बॉस ने नील का भी अनफेयर इविक्शन कर दिया, जिसके बाद अभिषेक नील को जाने से रोकते हैं। बिग बॉस हाउस में अभिषेक के साथ तीन लोग ही तो बातें कर रहे थे। जिन तीन सदस्यों के साथ अभिषेक की दोस्ती थी उनमें भी दो का इविक्शन हो गया और तीसरे मुनावर जो कि वैसे ही इस टाइम अपसेट चल रहे हैं। ऐसे में अभिषेक खुद को बिल्कुल अकेला समझ जोर जोर से रोने लगते हैं, तो वहीं नील अभिषेक को चुप कराते नजर आए। इस पर अभिषेक कहते हैं कि ऐश्वर्या के साथ तो हो गया, बट मैं आपके साथ अनफेयर इविक्शन नहीं होने दूंगा। जब से अभिषेक की बेस्ट फ्रेंड खानजादी इविक्ट हुई है, उसके बाद हर हफ्ते अभिषेक के सभी फ्रेंड्स एक एक करके अभिषेक को छोड़कर जाने लगे। ऐसे में अभिषेक खुद को बहुत ही ज़्यादा अकेला फील कर रहे हैं। वेल, दोस्तों, अभिषेक और नील की दोस्ती को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर शेयर करें।